जो आप लो 99.9% बच्चे के मिस्ट्री में कॉंसेप्ट की खलती करते आयों तेको CH4 प्लस CL2 एक रियक्शन होता है सनलाइट की मौझूदगी में और एक H9 से मुराद है रेडियेशन की मौझूदगी में अब हमारे हैं जो एक मिस्ट्री में 99.9% लोगों में कि जनाब H9 हुआ तो CH3 CL बना और सनलाइट बना तब यह नहीं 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 यहाद रखो जब H9 होता है तब तो ऐसा होता है कि एक-एक हाइड्रोजन रिप्लेस होता रहेगा एक एक CL से पहले CH3 CL फिर CH2 CL 2 फिर CH CL 3 फिर CCL 4 लेकिन जब सनलाइट होती है तो ऐसा नहीं होता सनलाइट होती है तो एक ही स्टेप में सारे के सारे हाइड्रोजन मॉलिक्ल रिप्लेस हो जाते हैं CL 4 से जी हाँ इस बात का खाल रखे हैं अगर यही स्टेप कहानी सनलाइट की मौझूदी में तो इन फिर्स स्टेप प्रोड़क्स C.C.L. 4 बनेगे और अगर एच नहीं है तो फूर्द स्टेप में जाके C.C.L. 4 बनेगा फिर्स स्टेप में जाके C.C.L. 3 बनेगा अच्छी खासे हम से गिड्नाप करता है तो फिर्स क्लोरोफर्म सुंगा के ही करता है वो ठीक है